बात में हुंकारो, फौज में नगारो, बात कहता बार लागे, अधिक सोवे, अधिक जागे, और सोणियरी पागडी, जागता ले भागे राम भला दिन देवे तो, ये इस धर्ती के बात करने का तरीका है, बात यानि कहानी, कहानी तो मैं आपको सुनाऊंगा नहीं, लेकिन हाँ, रण बाकुरों के धर्ती पर घुमाऊंगा वश्य, कहानी आप खुद बखुद बना लीजीगा, मैं आपको लिए चलता हूँ, जी हाँ, उदैपूर, मेवार क्षेक्त्र का एक प्रमुख नगर, महारणा प्रताप का मेवार, इतिहास के पन्नों में एक ओजस्फी नाम, मेवार, चले विलाश जी, उदैपूर की इस यात्रा में मैं भी आपके साथ हो, पर सिर्फ अपनी आवाज के जरीए कहां से शुरू करो, हाँ, उदैपूर से, मेवार के प्रमुख दूर्ग चितौर गड़ पर, जब मुगलों का अधिकार हो गया, तब एक सुरक्षित दूर्ग की आवशक्ता हुई, चारव तरफ अरावली पहाड़ियों और जीलों से घिरे एक समतल स्थान पर उदैपूर शहर की नीव रखी गई, महारणा उदैपूर सिंग चितौर से निकल चुके थे, तब ही उदैपूर शहर की नीव रखी गई, वो समय था सन पंद्रा सो उन्साट या साट के आसपास का, जो घिरा है तीन प्रमुक जीलों से, पिछोला, फटे सागर और उदै सागर, वीरों, जीलों और महलों का नगर उदैपूर, वीरता और कला का अनुठा संगम है, ये नगर जितना कलात्मक है न, उतना ही सुद्रण और सुरक्षित भी, कुछ लोग इसे एतिहासिक्ता का नगर कहते हैं, तो कुछ राजपूती शोहर का पालना, सस्त ये है कि मेवाड भक्ती, प्रेव और शक्ती की एक मिसाल है, प्राक्रतिक सौंदरिय, संस्कृति, कला, साहित्य और इतिहास के संगम, उद्रपूर नगर में आपका स्वागत रहे हैं, सुरक्षा की द्रश्टी से, उद्रपूर के चारों और एक दिवार बनाई गई, जिसे शहर पना या शहर कोट कहते हैं, चलिए, सबसे पहले मुख्धवार की और ही चलें, इस द्रपूर को नाम दिया गया सूरज पूल, पूल यानि द्रपूर, सूरिक की पहली किरन का स्वागत यही द्रपूर करता है, चित्तौर, भीलवाडा, अजमेर, जैपूर और दिल्ली को इसी द्रपूर की सड़क मिलाती है, इसी तरह नगर की अन्य दिशाओं में भी अनेक पूल हैं, उदिया पूल, चांद पूल, हाथी पूल, ब्रह्म पूल और बड़ी पूल वगर है, यह है बड़ी पूल, अगर बड़ी पूल से अंदर चलें, तो सीधे सीटी पैलेस पहुंचते हैं, बीज वीच में कई तोरण द्वार भी हैं, सीटी पैलेस पीछूला के किनारे बसा हुआ है, पता है इस भव्य महल का निर्बान किनों ने प्रारम करवाय था, महाराणा उदै सिंग ने, यह विशाल द्वार त्रिपोलियों की और ले जाता है, त्रिपोलियों की दाहिनी और एक विशाल आंगन में अने खेल और युद्ध कौशल प्रत्योगिताएं भी होती थी, जिसमें हाथियों का बल प्रत्रशन प्रमुक था, आपने ध्यान दिया होगा कि यहां की भवन निर्मान कला यानि वास्तु कला में जरोखों, बरामदों, गलियारों और छत्रियों की प्रधानता है, यह वास्तु कला यहां के पर्यावरन और मौसम को ध्यान में रखते हुने अपनाई गई है, सिटी पैलेस में ही चंद्रमहल, बारी महल और दिल्खुष महल भी हैं, इनकी वास्त शिल्फ और कारीगरी तो देखते बनती हैं, यह जो पेड़ आप देख रहे हैं, वे भी बहुत पुराने हैं, हो गए ना दिल्खुष, इसी लिए तो इसका नाम है दिल्खुष महल, काश के प्रयोग से इसमें अत्यनत सुन्दर पच्ची कारी की गई है, महल के इस भाग में उड़ते थे होली के गुलाल और रंग दिखेटी थी पिछकारियों की फुहार, सिटी पैलिस में राजस्थान की लगू चित्रकला का अमूल्य संग्रह है, यहीं पर एक कक्ष में युद्ध में काम आने वाले शस्त्रों का संग्रह भी देखा जा सकता है, मेवार के सूरी वन्षी राणाओं की परंपरा रही है, कि जब तक वे सूरी देवता की दर्शन ना करें, तब तक अन ग्रहन नहीं करते, लेकिन जब सूरी को बादल ढख लें, तब क्या करें? इसी बात को ध्यान में रख कर, इस स्वर्ण सूरी का निर्मान कराया गया, कितना अद्बुत लगता है न, यह स्वर्ण निर्मित सूरी, शोरी का प्रतीक, मेवार के राजगरानों ने अनेक भव्य मंदिरों का निर्मान करवाया, इन मंदिरों के शिल्प में अलंकरण की बारी की देखी जा सकती है, यहां के अधिकाश मंदिर उंचे चबूत्रे पर बनवाई जाती थे, यह है जगदी शौक और यह है भवव्य और देव जगदी जी का मंदिर, इसे जगणाद राय मंदिर भी कहते हैं, सुन पा रहे हैं आप, हसी की मीठी खनक, पायल, राजबालाओं और उनकी सहलियों की सैरगाह, यह सहलियों की बाड़ी, हसी ठिठोली की वहारे, आज भी सैसा छू जाती हैं, महाराना सज्जन सिंग्दारा निर्मित, उंचे पहाड पर बसा, बादलों से बात करता ये किला, सज्जन गड कहलाता है, इसे मांसुन पहलेस या बादल महल भी कहते हैं, जग प्रसिद्ध पिछुला जील के बीच बना ये भव्य महल, उदापुर का विशेश आकर्शन है, इसे जग निवास कहते हैं, आज कल इसे लेक पैलेस होटल के नाम से जाना जाता है, विलास जी, अब हम जग मंदिर की ओर चल रहे हैं न? पीले पत्थरों से बना हुआ ये महल, मेवार की वास्तुकला का बेतरीन उदारण है, छतों की ये अर्ध चंद्रकार बनावत राजिस्थान की विशेशता है, बहुत से वास्तुकार इसे बंगाल की फूस की छतों की बनावत का प्रभाव मानते हैं, पत्थरों पर बनाई गई जालियां भी राजिस्थान की विशेशता है, जगबंदिर के इस हिस्थे को गोल महल कहते हैं, पीले पत्थर और संगमर्मर से बनी इस इमारत का सौंदर्य देखते ही बनता है, माहरणा कर्ण सिंगदरा निर्मित इस गोल महल में शैजादा खुर्रम अपने शरण काल में कुछ समय रहें, पत्थरों पर की गई ये नकाशी सच मुच कितनी अदृत लगती है, कारीगरों के श्रम और कौशल के आगे मन स्वता नत्मस्तक हो जाता है, गोल महल के भूतल कक्ष की ये सुन्दर भित्ती चित्रकारी, यहां दीवार की चित्रकारी यानि भित्ती चित्रकारी में गुल्दस्ते और शिकार के द्रशे अंकित किये गए हैं, आगे हैं, प्रास दीला का ये सुन्दर चित्रांकन भी उतना ही पुराना है जितना इस महल का इतिहास भारत के वीर सपूत महाराना प्रताप का समारक जी हाँ ये केवल महाराना प्रताप का समारक ही नहीं है उनके वफादार साथी चेतक की कहानी भी यहां गूंज रही है हल्दी घाटी हमें आज भी मात्र भूमी प्रेम का संदेश सुनाती है इन महलों समारकों में लगबग प्रत्यक के स्थाथ कोई न कोई रोचक कथा क्यूंवदन की जुड़ी है लेकिन वे जितनी महत्वपून है उससे कहीं अधिक महत्वपून है इनका स्थापत्य और रचनाशन पूर्द अधारो मारे देश गणगोर घार के साथ जुड़ी यह है बागोर की हवेली यहीं भारत में स्थापित साथ क्षेक्त्री सांस्कृति के अंद्रों में से एक पश्च्यूंक्षेक्त्र सांस्कृति के अंद्र का मुख्यालाय है मेवार की सांस्कृतिक धरहर को संजोय रखने का प्रयास कर रही है यह हवेली बागोर की हवेली में एक संग्रहालाय भी है बागोर की इस हवेली में सौ से अधिक कक्षें बरामदे गलियारे और नकाशिदार जरोखे हैं इस संग्रहाले में राजपरिवार खासतोर पर रनिवास के वैभव और उसकी भीतरी सज्जा को संजोय कर रखा गया है इन कक्षों में रानियों के दैलिक उप्योग की वस्तुएं संग्रहे थें हे सकी तो काई मन मारे करा थाल भरो गज मोतिया तो उपर नैन धरा पधारो मारे देश जी ब्रिगा नरी राडोला आवो नी पधारो मारे देश जी के सरिया मालम आवो नी पधारो मारे देश संध्या का समय ओजाले की अंतिम किरन भी अब छुप रही है आज यहीं तक पर उद्यपूर की यात्रा वहां की संस्कृति जीलों जलाशियों के बिना कहां पूरी हो सकती है तो अगले पड़ाव पर फिर मिलेंगे और बाते होंगी जीलों की उद्यपूर की संस्कृति शिल्प की वहां के जलजीवन की निजरीला लाग से ही रासा शड़ियों ता जिणों रेलाश नया मारों के शरीलों अजारी फूले के शरीय ना ओला लाग रेले के शरी जर्णा मिद्रीला लाग से वह बना मालों के शरीलों है के शरी जर्णा